प्लम्बर प्रथम वर्ष के ऑब्जेक्टिव प्रश्नों की सीरीज में आप सभी का स्वागत है। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले मैं आपको बता दूं, इस सीरीज में दो वीडियो बनाए जा चुके हैं, आप लोग प्लेलिस्ट में जाके उनको देख सकते हैं। पहला क्वेश्चन है, what is the reason for applying vegetable glue in spraying machine only. केवल छिड़काव या स्प्रेइंग मशीन में ही वनस्पति गोंद लगाने का क्या कारण है? कम चिपचिपापन, उच्च चिपचिपापन, उच्च फ्लैश पॉइंट या कम विशिष्ट गुरुत्व। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन बी, यानी कि उच्च जो है इसमें विस्कोसिटी होती है। अगला क्वेश्चन है, किस क्लैम्प का उपयोग ग्लूइंग के लिए जॉब के छोटे हिस्सों को पकड़ने के लिए किया जाता है? G clamp, C clamp, U clamp या वाइस क्लैम्प। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन ए, यानी कि जी क्लैम्प। अगला क्वेश्चन है, ऑक्सीजन सिलेंडर पे किस रंग से पेंट किया रहता है? मैरून रंग, लाल रंग, काला रंग या पीला रंग। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन सी, यानी कि काला रंग। अगला क्वेश्चन है, ऑक्सीजन सिलेंडर के बीच दबाव की क्या सीमा होती है? 90 से 120, 120 से 150, 15 से 16 या 14 से 15 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन बी, यानी कि 120 से 150। अगला क्वेश्चन है, जो डिजॉल्व एसिटिलीन गैस सिलेंडर होता है उसमें दबाव की सीमा क्या होती है? 14 से 15, 15 से 16, 120 से 150 या 110 से 120 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन बी, यानी कि इसमें 15 से 16 जो है ये सही है। अगला क्वेश्चन है, what is the root gap provided in the pipe of wall thickness three M M for leftward welding technique. यानी कि अगर आप बाईं तरफ से वेल्डिंग टेक्निक का प्रयोग कर रहे हैं उसमें तीन एम एम अगर किसी पाइप की मोटाई है तो उसमें कितना गैप जो है, रूट गैप जो है प्रदान किया जाएगा। डेढ़ से ढाई एम एम, ढाई से तीन एम एम, तीन से चार एम एम या चार से पाँच एम एम। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन बी, यानी कि 2.5 से थ्री एम एम। अगला क्वेश्चन है, गैस वेल्डिंग द्वारा पाइप के लिए वेल्डिंग जो हमारे पोजीशंस होते हैं वो कौन से हैं? One G, two G, five G, one G, two G and six G, one G, two G and three G, one G, two G and four G. इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा option A, one G, two G and five G. अगला क्वेश्चन है, what is the leftward welding technique, यानी कि बाईं तरफ से जो हम वेल्डिंग कर रहे हैं उसको वो तकनीक कौन सी है। इसमें ऑप्शंस हैं welding from right edge towards left, यानी कि दाहिने से बाएं तरफ की तरफ वेल्डिंग करना, welding from left edge towards right, यानी कि बाएं से दाएं की तरफ वेल्डिंग करना, welding from right edge towards upward, यानी कि दाहिने किनारे से ऊपर की तरफ या बाएं किनारे से नीचे की तरफ वेल्डिंग करना। तो इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन ए, यानी कि welding from right edge towards left.
अगला क्वेश्चन है which type of filler rod contains iron, carbon, silicon, sulphur and phosphorus. यानी कि जो फिलर रॉड हम लोग वेल्डिंग के लिए प्रयोग करते हैं किसमें लोहा, कार्बन, सिलिकॉन, सल्फर, फास्फोरस ये सारी चीज़ें भरी होती हैं। इसमें ऑप्शंस हैं लौह धातु के लिए मिश्र प्रकार की भराव रॉड, गैर लौह धातु के लिए मिश्र प्रकार की भराव रॉड, फेरस टाइप की फिलर रॉड या नॉन फेरस टाइप की फिलर रॉड। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा option C ferrous type filler rod. अगला क्वेश्चन है फिलर रॉड में लोहा, कार्बन, सिलिकॉन या मैग्नीज किसमें शामिल होती हैं? लौह धातुओं के लिए मिश्र प्रकार की फिलर रॉड, फेरस टाइप की filler rod, non ferrous type की फिलर रॉड या एलॉय टाइप की फिलर रॉड जो हम नॉन फेरस मेटल के लिए प्रयोग करते हैं। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा option A alloy type filler rod for ferrous metal. अगला क्वेश्चन है which type of filler rod contains copper, aluminium, tin along with zinc. यानी कि जिसमें कॉपर, एल्युमिनियम, टिन और जिंक होता है वो फिलर रॉड कौन सी होती है? इसमें ऑप्शंस हैं non ferrous filler rod, ferrous metal filler rod, alloy type filler rod for ferrous metal या alloy type filler rod for non ferrous metal. इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा option A non ferrous filler rod. अगला क्वेश्चन है which type of filler rod does not required flux while gas welding. यानी कि गैस वेल्डिंग में किस प्रकार के फिलर रॉड में फ्लक्स की आवश्यकता नहीं होती है? High silicon cast iron, mild steel type S, copper filler rod या मीडियम निकल ब्रॉन्ज। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा option B mild steel type S. अगला क्वेश्चन है which type of filler rod required flux while gas welding. Gas welding करते समय किस प्रकार की धातु में, फिलर धातु में हमें फ्लक्स की आवश्यकता रहती है? High silicon cast iron, S C eleven, mild steel type S F S one, mild steel type S F S two या बियर रेजिस्टेंस एलॉय स्टील। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा option A high silicon cast iron. अगला क्वेश्चन है which is the important part in soldering iron, यानी हैंडल, सैंक, हेड या एज। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन सी हेड, यानी कि तांबा बिट। अगला क्वेश्चन है which material is use to manufacture soldering iron tip. यानी कि जो सोल्डरिंग के आयरन टिप हम लोग प्रयोग करते हैं उसको बनाने के लिए हम लोग किस धातु का प्रयोग करते हैं? कास्ट आयरन, स्टील, ब्रॉन्ज या कॉपर। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन डी यानी कि कॉपर। अगला क्वेश्चन है which type of flux removes oxides on base metal surface. यानी कि बेस मेटल की धातु में से ऑक्सीजन या ऑक्साइड जो होता है उसको हटाने के लिए कौन सा फ्लक्स जो है प्रयोग करते हैं। इसमें ऑप्शंस हैं अकार्बनिक फ्लक्स, कार्बनिक फ्लक्स, रेजिन या टेलो यानी कि तेल। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन ए यानी कि इनऑर्गेनिक फ्लक्सेस।
अगला क्वेश्चन है, ऑर्गेनिक फ्लक्स कौन सा है? Hydrochloric acid, zinc chloride, ammonium chloride या टेलो। तो इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन डी यानी कि टेलो। अगला क्वेश्चन है, which acid is used as a flux for stainless steel in soldering, यानी कि स्टेनलेस स्टील की सोल्डरिंग में किस एसिड का प्रयोग फ्लक्स के रूप में किया जाता है? Hydrochloric acid, nitric acid, phosphoric acid या सल्फोरिक एसिड। इसमें जो सही उत्तर है वो ऑप्शन सी फास्फोरिक एसिड। अगला क्वेश्चन है, which flux is used in iron and steel while brazing. Iron और स्टील में ब्रेजिंग करते समय किस फ्लक्स का प्रयोग करते हैं? इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन बी यानी कि mixture of 75% borax powder with 25% boric acid. इसमें ऑप्शन बी जो है ये सही है। अगला क्वेश्चन है, what is the name of brazing if part is to be brazed or submerged in a molten or chemical bath, यानी कि उस ब्रेजिंग प्रक्रिया का नाम बताना है जिसमें ब्रेजिंग किए जाने वाले पार्ट को किसी केमिकल सॉल्यूशन में या बाथ में डुबो के रखा जाता है। इसमें ऑप्शंस हैं induction brazing, dip brazing, furnace brazing या टॉर्च ब्रेजिंग। इसमें सही उत्तर है ऑप्शन बी यानी कि डिप ब्रेजिंग। अगला क्वेश्चन है, which one is closed first while shut down oxyacetylene plant, यानी कि ऑक्सी एसिटिलीन संयंत्र में बंद करते समय कौन सा पहले बंद करते हैं? ऑक्सीजन सिलेंडर वाल्व को पहले बंद करते हैं, एसिटिलीन सिलेंडर वाल्व को पहले बंद करते हैं, या ब्लो पाइप वाल्व को पहले बंद करते हैं, या पहले एसिटिलीन को बंद करते हैं। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन बी यानी कि एसिटिलीन सिलेंडर वाल्व को पहले हम लोग बंद करते हैं। अगला क्वेश्चन है, what is the angle of blow pipe held in rightward welding, यानी कि राइट वार्ड वेल्डिंग जब हम लोग कर रहे हैं तो ब्लो पाइप किस कोण पे पकड़ा जाता है? 40 से 50, 30 से 40, 20 से 30 या 10 से 20। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन ए यानी कि 40 से 50। अगला क्वेश्चन है, what is the nozzle number is use to weld five M M thick plate, यानी कि जो पाँच एम एम की अगर कोई प्लेट है उसकी वेल्डिंग कर रहे हैं तो नोजल का किस साइज का प्रयोग हम लोग करते हैं? तो नोजल का सात नंबर का या दस नंबर साइज का या तेरह नंबर साइज का या अठारह नंबर साइज का। इसमें ऑप्शन सही है सी यानी कि तेरह नंबर साइज का। अगला क्वेश्चन है, what is the diameter of filler rod use to weld two point five M M thick mild steel by leftward technique, यानी कि अगर हम लोग बाएँ तरफ की टेक्निक या लेफ्ट वार्ड टेक्निक का प्रयोग कर रहे हैं तो दो दशमलव पाँच एम एम मोटाई की माइल्ड स्टील की सीट को वेल्डिंग करने के लिए किस प्रकार की फिलर रॉड का प्रयोग किया जाता है?
मतलब किस साइज की, 1.6 M M, two M M, two point five M M या three point one five M M. इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन बी यानी कि टू एम एम। अगला क्वेश्चन है, दाईं वाट टेक्निक में धातु की किस मोटाई का उपयोग किया जाता है? 1.6, 2, 3.15 या 6.03। इसमें सही है ऑप्शन डी 6.03। अगला क्वेश्चन है, भारी या मोटी धातुओं में सोल्डरिंग के लिए किस प्रकार के सोल्डर का उपयोग किया जाता है? Soft solder, hard solder, core solder या फाइन सोल्डर। इसमें सही उत्तर है ऑप्शन बी यानी कि हार्ड सोल्डर। अगला क्वेश्चन है, सॉफ्ट सोल्डर में मिश्र धातु क्या होती है? सीसा और तांबा, लेड और ब्रांज, लेड और सिल्वर या लेड और टिन। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन डी लेड और टिन। अगला क्वेश्चन है, किस प्रकार के सोल्डरिंग आयरन कॉपर टिप को फोर्ज द्वारा गर्म किया जाता है? इसमें जो ऑप्शंस हैं वो हैं ट्रांसफार्मर प्रकार के बिजली टाँका, इलेक्ट्रिक टाँका, टाँका लोहे या हैचेट प्रकार का, या सामान्य प्रयोजन बिजली टाँका जो हम लोग प्रयोग करते हैं। इसमें जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन सी सोल्डरिंग आयरन, जो कि हमारा हैचेट टाइप का होता है। अगला क्वेश्चन है, what is the application of fine solder? Solder, fine solder जो होता है उसका प्रयोग क्या है? ब्रास और कॉपर की सोल्डरिंग करने के लिए, आयरन गैल्वनाइज सीट में सोल्डरिंग करने के लिए, सीट मेटल के एप्लीकेशन में इसका प्रयोग किया जाता है, या हीट और जर्नल इलेक्ट्रिक वर्क में इसका प्रयोग किया जाता है। इसमें सही उत्तर है ऑप्शन डी यानी कि हीटर और सामान्य बिजली के काम में हम लोग सोल्डर का प्रयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन है, लोहे या स्टील की सतहों को साफ करने के लिए कौन सा अकार्बनिक फ्लक्स पाउडर के रूप में या पानी में मिला के प्रयोग किया जाता है? Ammonium chloride, zinc chloride, phosphorus acid या हाइड्रोक्लोरिक एसिड। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन ए यानी कि एमोनियम क्लोराइड। अगला क्वेश्चन है, what is the maximum permitted gap between the two joining surface in brazing? Brazing में दो सतहों को जोड़ते समय अधिकतम कितना गैप हम लोग दे सकते हैं? 0.06, 0.07, 0.08 या 1 एम एम। तो इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन सी यानी कि 0.08। अगला क्वेश्चन है, लोहे और इसकी मिश्र धातुओं में टाँका लगाने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली फिलर रॉड के पिघलने का तापमान क्या है? 840 से 920, 850 से 940, 860 से 950 या 880 से 960। इसमें सही उत्तर है हमारा ऑप्शन सी यानी कि 860 से 950।
अगला क्वेश्चन है, वेल्डिंग के दौरान सिलेंडर की चाबी सिलेंडर से क्यों नहीं निकालती, निकाली जाती है? यह भी काम के लिए है। आपात स्थिति के मामले में यह जल्दी से सिलेंडर बंद करने में मदद करता है। यह नियामक ऑपरेशन के संतुलन के लिए प्रयोग किया जाता है। यह एक छोटे से हथौड़े के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है। तो इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन बी, यानी कि इमरजेंसी के समय में हम लोग इसको आसानी से यूज करके बंद कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, यदि ऑक्सीजन और एसिटिलीन रेगुलेटर को सिलेंडरों में इंटरचेंज किया जाता है तो इसका क्या प्रभाव है? स्पैनर डैमेज हो जाता है, धागे यानी कि जो थ्रेड्स होते हैं उसमें चूड़ियाँ कटी होती है उसको नुकसान हो सकता है, इसकी होज जो है, जो पाइप लगी होती है वो डैमेज हो जाती है, या रेगुलेटर सेट जो है सही से काम करता है। जो सही उत्तर है वो है option B, can damage the thread, यानी कि जो थ्रेड्स होते हैं उनको नुकसान पहुंच सकता है। अगला क्वेश्चन है, टाँका लगाने से पहले धातु की सतह को साफ करने का क्या कारण है? इसमें जो ऑप्शंस हैं, सतह को उज्जवल रखें, टाँका लोहे की आसान हैंडलिंग करने के लिए, सोल्डर कभी गंदी सतह पर नहीं टिकेगा, या गर्मी के समुचित जो उसमें हीट है उसको एब्जॉर्ब करने के लिए। इसमें जो ऑप्शन है सही वो है हमारा option C, solder will never stick to dirty surface, यानी कि अगर सतह गंदी है तो वहाँ पे सोल्डरिंग प्रक्रिया सही से काम नहीं करेगी और सोल्डर हमारा जल्दी से उखड़ जाएगा। एक अच्छा सोल्डर जॉइंट कैसे प्राप्त करते हैं? Use solder with high melting point, यानी कि ऐसा सोल्डर प्रयोग करना जिसका गलनांक बहुत ज़्यादा हो। मेटल की सतहों को अच्छे से साफ करना, सही सोल्डर और फ्लक्स का प्रयोग करना, या कम गलन तापमान वाला सोल्डर का प्रयोग करना। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन सी, करेक्ट सोल्डर और फ्लक्स जो है हमें सेलेक्ट करना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, सोल्डरिंग करते समय जो जोड़ बनता है अगर वो कमज़ोर बना है उसका क्या कारण है? एप्लीकेशन ऑफ इनकरेक्ट फ्लक्स, यानी कि जो फ्लक्स हमने सेलेक्ट किया है वो गलत सेलेक्ट हो जाना, जित अधिक से अधिक सतह का सोल्डरिंग हो जाना, टाँका लगने वाले सोल्डर को धीरे धीरे काम के साथ जो है मूव करना, या टाँका लगने वाले सोल्डर के बिंदु और क्षेत्र के एक हिस्से को छूना। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा option D, the point of solder iron touches only a portion of area. मतलब जब हम सोल्डरिंग कर रहे हैं तो उसमें केवल एक एरिया को टच कर रहा है, सही से सोल्डरिंग नहीं हो पा रही है, इसी वजह से वो सोल्डर कमज़ोर हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, what is the name of mason tool. यहाँ पे चित्र में जो टूल दिखाया गया इसका नाम बताना है। इसमें है मोर्टार पैन, कुदाल से मिट्टी खुरपना, सावल या स्पेड यानी कि कुदाल। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन सी यानी कि सावल।
जिसको आम भाषा में हम लोग बेलचा बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है, उपकरण का नाम क्या है? क्लब हैमर, स्कॉच, बोल्स्टर या जॉइंटर। इसमें सही है ऑप्शन सी यानी कि बोल्स्टर। अगला क्वेश्चन है, प्रथम श्रेणी ईंटों की न्यूनतम संपीड़न ताकत यानी कि जो उसकी मजबूती है वो क्या है? 120, 115, 110 या 105 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर। तो इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन डी यानी कि 105 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर। अगला क्वेश्चन है, I S one two two six nine के अनुरूप साधारण पोर्टेबल सीमेंट का ग्रेड कौन सा है? तैंतीस, तिरालीस, तिरपन या तिरसठ। इसमें सही है ऑप्शन सी यानी कि 53 ग्रेड। अगला क्वेश्चन है, कृत्रिम रेत के रूप में तैयार किया जाता है समुद्री बालू, नदी रेत, पत्थर रेत क्रशिंग या पिट सैंड यानी गड्ढे की जो रेत तैयार करते हैं। इसमें जो ऑप्शन सही है वो है हमारा option C crushing stone sand. अगला क्वेश्चन है, I S C number 120 के हिसाब से कुचल बजरी रेत के वजन का प्रतिशत क्या है? जीरो से दस, पाँच से तीस, पच्चीस से साठ या पैंतालीस से पचासी। इसमें जो सही उत्तर है ऑप्शन डी यानी कि पैंतालीस से पचासी। अगला क्वेश्चन है, तृतीय श्रेणी की ईंटों की अधिकतम संपीड़न ताकत यानी कि दबाने पे कब वो टूट सकती है, उसका जो है क्या रेंज है? पैंतीस, चालीस, पैंतालीस या पचास के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर। इसमें सही है ऑप्शन ए यानी कि पैंतीस के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर। अगला क्वेश्चन है, जैसे हम कहीं पे आरसीसी का काम करते हैं जैसे वॉश बेसिन आदि लगाने में, तो वहाँ पे उसकी मोटाई का स्टैंडर्ड क्या है, उसका लेवल क्या है? इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन ए बारह से बीस एम एम। अगला क्वेश्चन है, what are type of scaffolding यानी कि मचान के प्रकार क्या है? यहाँ पे जो बना हुआ है, स्वतंत्र मचान, आश्रित मचान, सीढ़ी मचान या सुई मचान। इसमें सही है ऑप्शन सी यानी कि लैडर स्केफोल्डिंग। अगला क्वेश्चन है, कंक्रीट के क्योर करने के लिए यानी कि उसके उपचार के लिए उसको कितने दिन जो है हम लोग रखते हैं? एक दिन, सात से अट्ठाईस दिन, अट्ठाईस से पैंतीस दिन या पैंतीस से पैंतालीस दिन। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन बी यानी कि सात से अट्ठाईस दिन। अगला क्वेश्चन है, कौन सा ऐसा प्लास्टर है जिसकी अगर 25 एम एम मोटाई की थिकनेस की फिनिश जो है हम लोग कर देते हैं तो वो संगमरमर की जो है फिनिश की तरह वो दिखता है? Lime mortar plaster, rough coat plaster, pebble dash plaster या स्टूको प्लास्टर। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन डी यानी कि स्टूको प्लास्टर। अगला क्वेश्चन है, चिनाई के लिए प्रयोग किए जाने उपकरण का नाम क्या है? यहाँ पे जो चित्र में दिखाया गया है, इसमें जो ऑप्शंस हैं mason trowel, mason square, plumb bob या वुडन पेग। इसमें जो सही उत्तर है वह है हमारा ऑप्शन सी प्लम बॉब।
अगला क्वेश्चन है, पुल, भंडारण भवन आदि के निर्माण के लिए किस प्रकार की ईंटों का प्रयोग किया जाता है? सॉलिड ईंटें, छिद्रित ईंटें, हैवी ड्यूटी ब्रिक्स यानी कि जिनके द्वारा बहुत अच्छा काम लिया जा सकता है, या फायर ब्रिक्स। तो इसमें सही उत्तर है option C, heavy duty bricks. अगला क्वेश्चन है, which bond of bricks are laid cross wise with five M M lap each course. ईंटों की किस चिनाई को प्रत्येक पाँच सेंटीमीटर मोटाई की दूरी के साथ क्रॉस कर दिया जाता है? Stretcher bond, raking bond, header bond या डच बॉन्ड। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन सी, हेडर बॉन्ड। अगला क्वेश्चन है, मिश्रण के लिए अनुशंसित विनिर्देश one ratio one ratio six क्या है? एक सीमेंट, एक सैंड, एक लाइम, एक सीमेंट, एक लाइम, छः सैंड, एक लाइम, एक सैंड, छः सीमेंट या एक लाइम, एक सीमेंट या छः मिट्टी या क्ले। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन बी, एक सीमेंट, एक लाइम और छः बालू। एक अगला क्वेश्चन है, अगर हम लोग किसी भी मशीन के लिए फाउंडेशन बना रहे हैं, ऐसी मशीन जहां पे बहुत अधिक वाइब्रेशन रहेगा, तो वहां पे आरसीसी का जो रेशियो रहेगा वो किस रेशियो में हम लोग बनाएंगे? सीमेंट एक, फाइन एग्रीगेट दो या कोर्स एग्रीगेट चार। सीमेंट एक, फाइन एग्रीगेट तीन, कोर्स एग्रीगेट छः। सीमेंट एक, फाइन एग्रीगेट चार, कोर्स एग्रीगेट आठ। सीमेंट एक, fine aggregate two, coarse aggregate two. तो इसमें सही उत्तर है ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, किस लचीली सामग्री को गर्म किया जाता है और बेंडिंग या दीवारों पर फैलाया जाता है, जिसका उपयोग वाटर प्रूफिंग कंपाउंड के रूप में किया जाता है? Copper sheet, hot bitumen, bricks या ग्रेमाइट। इसमें जो सही उत्तर है वो हमारा ऑप्शन बी, हॉट बिट्यूमेन। अगला क्वेश्चन है, अगर सीमेंट को तीन महीने तक स्टोर कर दिया जाता है तो उसकी ताकत जो है कितनी रह जाती है? अड़तालीस परसेंट, साठ परसेंट, पचहत्तर परसेंट या पचासी परसेंट। इसमें सही उत्तर है ऑप्शन डी यानी कि पचासी परसेंट। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पे चित्र में जो दिखाया गया है ये इसमें क्या किया जा रहा है? इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन बी यानी कि प्रोफाइल चिन्हों के बीच विकर्ण दूरी को जो है सत्यापित किया जा रहा है। अगला क्वेश्चन है, किसका उपयोग सीधे किनारे या साहुल नियम की सहायता से स्क्वायरनेस स्थापित करने और जांचने के लिए किया जाता है? Mason square, builder square, try square या बेबल स्क्वायर। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन बी यानी कि बिल्डर स्क्वायर। अगला क्वेश्चन है, मेसन के ट्रॉवेल में एक्स के रूप में चिन्हित भाग का हमें नाम बताना है। इसमें ऑप्शंस हैं फ्रॉक, हील, सैंक या फेरुल। इसमें जो सही उत्तर है वो ऑप्शन बी यानी कि हील।
अगला क्वेश्चन है, एक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम बताना है, योक, फिक्स जॉ, होल्डिंग पार्ट या मूवेबल जॉ। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन ए यानी कि योक। अगला क्वेश्चन है, पाइप का सबसे बड़ा व्यास कौन सा है जिसे चेन पाइप वाइस में रखा जा सकता है? 125, 150, 175 या 200 एम एम। इसमें ऑप्शन सही है डी 200 एम एम। अगला क्वेश्चन है, पाइप रेंच के जबड़े को साफ करने और तेज करने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? सपाट file, race file, triangular file या हाफ राउंड फाइल। इसमें सही उत्तर है ऑप्शन सी यानी कि ट्रायंगुलर फाइल। अगला क्वेश्चन है, डाई स्टॉक में एक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम बताना है। यहाँ पे एक्स के रूप में चिन्हित भाग जो दिखाया गया है, इसमें ऑप्शंस हैं pipe guide lever, die setting lever, adjustment lever या टॉप पीस टाइटनिंग लीवर। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन सी यानी कि एडजस्टमेंट लीवर। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पे जो चित्र में एक्स के रूप में भाग दिखाया गया है हमें इसका नाम बताना है। इसमें ऑप्शंस हैं कॉलर, स्प्लिट टुकड़े, गाइड प्लेट या लीडिंग साइड। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन डी यानी कि लीडिंग साइड्स। अगला क्वेश्चन है, डाई स्टॉक का नाम क्या है? Quick cut die stock, button pattern die stock, ratchet type die stock या एडजस्टिंग स्क्रू डाई स्टॉक। इसमें सही है ऑप्शन बी यानी कि बटन पैटर्न स्टॉक। अगला क्वेश्चन है, टूल का नाम क्या है? Cutting wheel, roller wheel, chipped wheel या लिंक व्हील। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन सी चिप्ड व्हील। अगला क्वेश्चन है, चेन पाइप कटर में गंदगी के कारण छोटे कणों को धोने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? लाइट ऑयल, पेट्रोल, केरोसिन या तारपीन। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन सी यानी कि केरोसिन। अगला क्वेश्चन है, कॉपर ट्यूबिंग के लिए स्वेजिंग टूल जो है हम लोग कौन सा प्रयोग करते हैं? पंच टाइप का, लीवर टाइप का, एक्सपेंड टाइप का या मैंड्रल टाइप का। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन ए यानी कि पंच टाइप का। अगला क्वेश्चन है, स्वेजिंग प्रक्रिया क्या है? सेम व्यास की दो पाइपों को फिटिंग की सहायता से जोड़ना, सेम व्यास की पाइपों को बिना फिटिंग की सहायता से जोड़ना, विभिन्न व्यास की पाइपों को फिटिंग की सहायता से जोड़ना या विभिन्न व्यास की पाइपों को बिना फिटिंग की सहायता से जोड़ना। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन बी यानी कि बिना फिटिंग की सेम पाइपों को जोड़ना। अगला क्वेश्चन है, कॉपर ब्रेजिंग रॉड में सिल्वर यानी कि चांदी का सामग्री कितना कंटेंट होता है, कितना प्रतिशत होता है? पंद्रह से बीस, पच्चीस से पैंतीस, पैंतीस से चालीस या चालीस से पचास। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन सी पैंतीस से पैंतालीस। अगला क्वेश्चन है, रेफ्रिजरेशन फिटिंग में सोल्डरिंग अगर हम कर रहे हैं तो किस फ्लक्स का प्रयोग करेंगे? फॉलो फैलो फॉस्फेरिक, हाइड्रोक्लोरिक एसिड या एल्कोहल और रेजिन। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा option D alcohol and resin. अगला क्वेश्चन है, What is the working pressure usually made on joints for pressure testing, यानी आमतौर पर दबाव परीक्षण के लिए जॉब पर वर्किंग प्रेशर जो है वो क्या होता है? Five K G per centimetre square, six K G per centimetre square, eight K G per centimetre square या ten K G per centimetre square. इसमें सही है option D, ten K G per centimetre square. अगला क्वेश्चन है, एक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम बताना है, ब्लॉक, फ्लोरिंग बार, एडाप्टर या फ्लोरिंग। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन सी यानी कि एडाप्टर। अगला क्वेश्चन है, फ्लेयर्ड फिटिंग का क्या नाम है? Flared T fitting, cross, elbow या फ्लेयर्ड यूनियन फिटिंग। इसमें सही उत्तर है ऑप्शन बी यानी कि क्रॉस। अगला क्वेश्चन है, हाइड्रोलिक बेंडिंग मशीन में एक्स के रूप में चिन्हित भाग का हमें नाम बताना है। ऑप्शन है back former, inner former, hydraulic ram या बेस प्लेट। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन बी यानी कि इनर फॉर्मर। अगला क्वेश्चन है, हाइड्रोलिक बेंडिंग मशीन में एक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम बताना है। इसमें ऑप्शंस हैं back former, inner former, hydraulic ram या बेस पीस। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन सी हाइड्रोलिक रैम। अगला क्वेश्चन है, पोर्टेबल हैंड बेंडिंग मशीन यानी कि हाथ से जो पाइप मोड़ते हैं उस मशीन में एक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम बताना है। Triple stand, pipe stop lever, handle और लीवर या इनसाइड फार्मर। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन बी यानी कि पाइप स्टॉप लीवर। तो इस तरह मैंने इस वीडियो में पचहत्तर क्वेश्चन कवर किए हैं। बाकी बचे हुए क्वेश्चन हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। धन्यवाद।